हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी का आपके अपने किचन Archana kitchencaptain में, और मैं हूं आपकी दोस्त और आपकी होस्ट अर्चना। दोस्तों, आज मैं आप सभी के साथ बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही मुलायम, ये कहूँ कि सुपर सॉफ्ट नान की recipe लेकर आई हूँ। ये बहुत ही सॉफ्ट होने वाली है और इतनी मज़ेदार बनती है, इतनी मज़ेदार ये खाने में लगती है कि आप एक बार अगर बनाएंगे ना तो आप इसे बार-बार बनाना चाहेंगे। नान सोचकर अक्सर हम घबरा जाते हैं ना कि इसको बनाने में बहुत लेंथी प्रोसेस होगा, पर ऐसा कुछ नहीं होगा। ये बहुत मज़ेदार बनकर तैयार होगी। एक बार मस्ट ट्राई वाली recipe होने वाली है और खाने में भी ये बहुत मज़ेदार लगती है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि ये सुपर सॉफ्ट नान हमने कैसे बनाई है और इसके लिए हमें किन-किन चीज़ों की ज़रूरत है। तो ये बहुत ही मज़ेदार और सुपर सॉफ्ट नान बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 500 ग्राम मैदा। आप चाहें तो इसे आटे से भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब हम इसमें डाल लेंगे आधी चम्मच चिली फ्लेक्स। आप चाहें तो यहाँ पे मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं, पर मिर्च पाउडर से कलर आ जाता है और हमें सिर्फ टेस्ट और फ्लेवर चाहिए। उसके साथ ही हम यहाँ पे ले लेंगे आधी छोटी चम्मच कलौंजी या फिर जिसे मंगरेल भी कहते हैं। इसके साथ ही अब हम यहाँ पे ऐड कर देंगे एक से डेढ़ चम्मच चीनी। चीनी से बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है और बहुत ही अच्छा कलर आता है कोई भी तंदूरी वाली डिश में। इसके साथ ही हम स्वाद के अनुसार यहाँ डाल लेंगे नमक। मैंने यहाँ पे एक बड़ा चम्मच यानी कि एक टीस्पून के आसपास नमक डाल लिया है। आप अपने स्वाद के हिसाब से नमक डाल लेंगे, लेकिन नमक बिल्कुल बराबर डालेंगे क्योंकि हमने इसमें आगे आलू भी ऐड करना है। अब हम यहाँ डाल लेंगे एक चम्मच, एक टीस्पून के आसपास बेकिंग पाउडर। हमें बेकिंग पाउडर ऐड करना है, बेकिंग सोडा नहीं, इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। साथ ही हम ऐड कर लेंगे मुट्ठी भरकर धनिया। धनिया की पत्ती जो होती है ना, वो अच्छे से अच्छी क्वांटिटी में डालिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आप चाहें तो यहाँ हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे हरी मिर्च नहीं डाला है। अब यहाँ मैं डाल रही हूँ एक कटोरी भरकर दही। दही यहाँ खट्टी हमें बिल्कुल भी नहीं लेनी है, नॉर्मल जो घर की बनी हुई दही होती है ना वो ले लीजिए। अब क्या करेंगे, साथ ही हम यहाँ डाल लेंगे दो से तीन चम्मच के आसपास तेल। आप चाहें तो यहाँ पे बटर और घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे नॉर्मल जो कुकिंग ऑयल होता है ना वो ले लिया है। अब इन सबको हमें अच्छी तरीके से हाथों से मिक्स कर लेना है। काफ़ी अच्छी तरीके से इन सबको मिक्स कर लेंगे। जब तक कि ये सारी चीज़ें आपस में मिक्स हो जाएं तब तक हमें इसे मिक्स करना है। अब इन सबको मिक्स करने के बाद हम यहाँ ऐड कर देंगे बॉइल्ड और मैश्ड पोटैटो यानी कि आलू। क्वांटिटी में बताऊं तो मैंने यहाँ पे पाँच मीडियम साइज़ के आलू लिए थे, ना ही बहुत बड़े और ना ही बहुत छोटे। और अगर वज़न में बताऊं तो करीब 300 ग्राम के आसपास ये आलू होंगे। क्योंकि हमने इसमें और कुछ नहीं डालना है इसलिए मैंने यहाँ पे आलू अच्छी क्वांटिटी में डाला है। आलू ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है और बिल्कुल डिफरेंट और बिल्कुल यूनिक डिश आपको मिलेगी, बनकर तैयार होगी। अब इस आलू को हमें अच्छे तरीके से मैदे के साथ और बाकी सारी चीज़ों के साथ मिक्स कर लेना है।
आलू को मिक्स करते हुए हमें डो फॉर्म में लाना है। बाकी इसे हमें डो बनाने के लिए इसमें अब हम ऐड करेंगे दूध। तो नॉर्मली हमें दूध बहुत ज़्यादा एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा दूध डालेंगे। मैंने यहाँ पे छोटे ग्लास से एक ग्लास दूध लिया था। ये सारा दूध इसमें नहीं जाएगा, पर थोड़ा थोड़ा दूध हम इसमें डालेंगे और डालकर एक अच्छा डो बनाकर तैयार करेंगे। जैसा कि हम नॉर्मली पराठा, नान ये सब बनाने के लिए डो बनाते हैं ना, आटे का, बिल्कुल वैसा ही हमें यहाँ पे डो बनाकर तैयार करना है। डो जो है ना वो बहुत ही सॉफ्ट होना चाहिए, बहुत ही लचीला होना चाहिए। तो ये देखिए आटे से जो हमने डो बनाया था, यानी कि मैदे से जो डो बनाया था वो बनकर तैयार है। अब हम क्या करेंगे, हाथों पर थोड़ा सा तेल ले लेंगे और उसके बाद इसे वापस से करीब एक से दो मिनट के लिए गूंद लेंगे, यानी कि अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे। इससे होगा ये कि इसे थोड़ा सा राइज होने का मौका मिल जाएगा और तेल लगाने से बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही मज़ेदार सी नान बनकर तैयार होगी। ये नॉर्मल टिप है, हम रोटी वगैरह भी बनाते हैं ना, तो आटा लगाने के बाद अगर हम थोड़ा सा तेल लगाकर उसे अच्छी तरीके से ग्रीस कर दें तो रोटियाँ काफ़ी अच्छी सॉफ्ट बनकर तैयार होती हैं। तो मैंने यहाँ पे अच्छी तरीके से यहाँ पे तेल को ग्रीस कर दिया है और ग्रीस करने के बाद अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसे ढक कर करीब 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। आप चाहें तो इसे तुरंत भी बनाकर तैयार कर सकते हैं और चाहें तो इसे रेस्ट करने के लिए 10 मिनट तक छोड़ भी सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे 10 मिनट तक इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ दिया था। इतने में काफ़ी अच्छी तरीके से ये ढल जाएगी, जो है ना मैदा, वो फॉर्म में आ जाएगी, मतलब काफ़ी अच्छा सॉफ्ट तैयार हो जाएगी। आप चाहेंगे अगर आपको जल्दी है तो आप तुरंत भी इसे बना सकते हैं। तो ये देखिए 10 मिनट हो चुका है और जो मैदा है ना वो काफ़ी अच्छा ढल चुका है, काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, जैसे हम रोटियों के लिए बॉल लेते हैं ना, बिल्कुल वैसा बॉल लेंगे। तो हाथों पर थोड़ा सा तेल ग्रीस करेंगे और छोटे-छोटे बॉल हम इसका बनाकर तैयार कर लेंगे। बिल्कुल रोटी के जैसा ही हमें लेना है, ना ही बहुत ज़्यादा बड़ा और ना ही बहुत ज़्यादा छोटा। अब इसे हाथों से गोल बनाएंगे और गोल बनाकर एक बॉल के टाइप का बना लेंगे और बनाकर एक जगह प्लेट में निकाल कर रख लेंगे। जितनी आपको ज़रूरत हो आप एक बार में निकाल लें। मैंने यहाँ पे अभी पाँच डो बनाकर निकाला है, पाँच बॉल बनाकर निकाला है। मुझे अभी इतनी ही बनानी है, तो बाकियों के जो, बाकी के जो डो थे ना, मैंने उसे ढककर वापस से रख दिया है। आप चाहें तो इसे फ्रिज में रख सकते हैं और अगले दिन सुबह के नाश्ते के लिए या शाम को अगर जल्दी है आपको तो तैयारी करके रख दें तो बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब एक प्लेटफॉर्म पे मैंने यहाँ पे थोड़ा सा आटा ग्रीस डस्ट कर लिया है और अब इस तरीके से हाथों से इसे हमें फैलाना है और जैसे नॉर्मली हम रोटियां बेलते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही हमें इसे बेल कर तैयार कर लेना है।
बस ध्यान इतना रखेंगे कि इसे ना ही बहुत ज़्यादा मोटा बेलेंगे और ना ही ये बहुत ज़्यादा पतली बनेगी। कैसी नान जैसी हमें मिलती है ना दुकानों में, रेस्टोरेंट में, बिल्कुल वैसी देखिए इसकी थिकनेस आप देख सकते हैं, बिल्कुल इतनी ही होनी चाहिए, ना ही इससे बहुत ज़्यादा मोटी और ना ही इससे बहुत ज़्यादा पतली। अब इसी तरीके से सारे को हम बेल कर तैयार कर लेंगे। अब यहाँ मैंने एक नॉर्मल तवा जो होता है ना रोटी वाला, उसे गर्म कर लिया है और इस पर डाल लिया है। जब एक साइड से हल्की सी कलर आ जाए तब तक हमें इसे एक साइड से सेकना है। तो ये देखिए अब एक साइड से ही थोड़ी थोड़ी सिक चुकी है, तो अब हम इसे पलट लेते हैं। ये देखिए हल्के हल्के रेडनेस आ चुकी है ना, स्पॉट आ चुकी है, तो बस यही चाहिए हमें। अब दूसरे साइड से भी मैंने इसे पलट लिया है और देखिए जैसे ही हम इसे पलटेंगे ये फूलनी शुरू हो जाएगी। ये इतनी सॉफ्ट और इतनी मज़ेदार बनकर तैयार होती है ना, इतनी परफेक्ट बनकर तैयार होती है कि ये देखिए फूल रही है ना। विश्वास कीजिए जितने नान हमने बनाने हैं ना, सारे के सारे बिल्कुल इसी तरीके से बलून की तरह फूल कर तैयार हो जाएंगे और बहुत सॉफ्ट बनकर तैयार होते हैं। अभी हमने इसमें कोई बटर वगैरह नहीं लग-, लगाना है, सारे नान को हम बनाकर तैयार कर लेंगे और इसे साइड में एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो इसी तरीके से मैंने सारे बाकियों के नान जो हमने बेल कर रखे थे उन सबको एक साथ बेल कर और सेक कर तैयार कर लिया है। अब ये देखिए मेरे सारे नान बनकर तैयार हो चुके हैं और ये कितने सॉफ्ट बने हैं। काफ़ी गर्म हैं, मतलब काफ़ी गर्म लग रहे हैं अभी छूने में, पर मैं फिर भी आपको दिखलाती हूँ इसे मोड़ कर ये कितने सॉफ्ट बनकर तैयार हुए हैं। ये देखिए, और इसके चारों तरफ आप देख रहे हैं वही जो रेस्टोरेंट की जो हमें नान मिलती है ना, बिल्कुल वही वाले स्पॉट्स हैं। ऐसा ही स्पॉट वाला नान हमें मिलता है ना रेस्टोरेंट में, तो बिल्कुल वैसा ही है। तो अब एक आखिरी काम हमें करना है। मैंने यहाँ पे क्या किया है, बटर ले लिया है। बटर मैंने यहाँ पे मेल्टेड लिया है, मतलब बहुत ज़्यादा, अ, मेल्ट नहीं है बट थोड़ा मेल्टेड है। और इसमें मैंने यहाँ पे डाल लिया है बारीक कटा हुआ धनिया का पत्ता। धनिया की पत्ती से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आप चाहें तो यहाँ पे बारीक कटी हुई लहसुन भी डाल सकते हैं। वो बिल्कुल ग्रिल्ड, अ, जो हम पिज़्ज़ा बनाते हैं या फिर ग्रिल्ड ब्रेड बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसा टेस्ट आएगा। या फिर हमें, अ, नान मिलता है तो गार्लिक नान हम जो रेस्टोरेंट में ऑर्डर करते हैं बिल्कुल वैसा टेस्ट आएगा। अब इसमें से थोड़ा-थोड़ा सा बटर और धनिया की पत्ती के साथ इसे अच्छी तरीके से ग्रीस कर देंगे हम। सारे के सारे जितने भी नान हैं ना हमने बनाए हैं उन सबको बटर से अच्छी तरीके से ग्रीस कर देंगे और इससे ये बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आप यकीन मानिए एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई करके देखिएगा। मेरी मतलब पर्सनल रिक्वेस्ट है कि एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा। वो जो हमें आलू वाला स्टफ़ वाला जो नान हम मार्केट से ऑर्डर करते हैं ना रेस्टोरेंट से, वो बिल्कुल आप भूल जाएंगे। और एक बार अगर आपने ये वाला नान बना लिया ना तो आप हर बार घर पर इसी तरीके से इतना ही सॉफ्ट और इतना ही मज़ेदार नान बनाकर तैयार करेंगे।
ये जो बटर लगाने वाला प्रोसेस है उसे ज़रूर कीजिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है इससे और काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट तो रहता ही है ये नान, उससे बटर लगाने के बाद और मज़ेदार लगने लगता है। तो ये देखिए मैंने सारे जितने भी नान थे सब पे मैंने बटर लगा दिया है और ये देखिए ये इसका फाइनल लुक है, कितना मज़ेदार दिख रहा है ना। मैंने इसे सर्व किया था नॉर्मल घर पे बनी हुई पनीर की सब्ज़ी के साथ। आप इसे किसी भी ग्रेवी वाली सब्ज़ी के साथ इंजॉय कर सकते हैं, या यूँ कहूँ तो बिना किसी सब्ज़ी के भी ये बहुत मज़ेदार लगती है। आप नॉर्मली चाय वगैरह के साथ भी इसे इंजॉय कर सकते हैं। बहुत मज़ेदार बनकर तैयार होती है और स्वाद में भी ये बहुत मज़ेदार होती है। तो कितनी सॉफ्ट बनकर तैयार हुई है ये मैं आपको एक बार और फोल्ड करके दिखला रही हूँ। ये देखिए कितना मज़ेदार और कितना सॉफ्ट है कि मतलब हाथ में अगर मोड़ रहे हैं तो ये मुड़ जा रहा है, बिल्कुल रुई की तरह सॉफ्ट है ये। बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार हुई है। तो बिल्कुल मस्ट ट्राई recipe है, ज़रूर बनाइएगा। और अगर आपको recipe पसंद आई हो, मेरी मेहनत पसंद आई हो, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और जब भी आप इसे घर पर बनाएं तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बतलाइएगा कि आपको और आपके घर वालों को ये कैसा लगा। मैं मिलती हूँ एक नए वीडियो, एक नए recipe के साथ। तब तक के लिए bye bye friends and take care.